Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम बात करेंगे बड़ी ही एक कॉमन प्रॉब्लम, एलर्जी और asthma, साइनस और asthma दोनों में क्या रिलेशन है, ये क्यों होता है। पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए कि बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले ऐसे अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पे मिलता रहे। आ, दोस्तों, हमारे ओपीडी में जब पेशेंट्स आता है, पेशेंट बैठते ही पेशेंट्स को जब मैं पूछता हूँ आपको क्या प्रॉब्लम है, पेशेंट का एक बड़ी एक स्ट्रेट लाइन होती है, सर मुझे asthma भी रहता है, या उसका अटेंडेंट बोलेगा इनको asthma भी रहता है। दोस्तों, कभी ये सोचा है asthma हमें गॉड गिफ्टेड नहीं मिलता, मदर के पेट से हमें नहीं मिलता, और क्या इसका जो है वो रिलेशन है जो है हमारी साइनस और एलर्जी। दोस्तों, जैसे आप सबको पता है, हमने बहुत बार वीडियो में पहले भी डिस्कस किया है कि हमारा जो एक ब्रीदिंग ऑर्गन है, हमारा जो नोज है, वो एक बहुत इम्पोर्टेंट और कॉम्प्लेक्स जटिल ऑर्गन है। वो हमारा ठीक रहे तो हमारी पूरी बॉडी ठीक रहती है, और अगर उस जो हमारे जटिल ऑर्गन में अगर कोई समस्या है तो हमारे को ईएनटी से रिलेटेड, यानी हमारे को ईयर से रिलेटेड, हमारे को थ्रोट से रिलेटेड, आपको पर्सनैलिटी से रिलेटेड, आपको कॉस्मेटिक से रिलेटेड बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। ये जो है बिल्कुल मेन कल्प्रिट होता है इस चीज़ में। सो हम जानते हैं आगे कि ये क्यों ऐसा होता है। दोस्तों, हमारे नोज़ के बीच में एक सेप्टम होता है, अंदर एक म्यूकोजा होती है, नोज़ से हम ब्रीदिंग करते हैं, और नोज़ से अटैच यहाँ पे जो चीक की बोन में हमारे साइनस होता है। जब हमारे नोज़ के अंदर एलर्जी के कारण जब इन्फेक्शन होता है, जिसको हम एलर्जिक राइनाइटिस बोलते हैं, और वो इन्फेक्शन धीरे धीरे जब हमारे साइनस में चला जाता है तो उसको हम साइनोसाइटिस बोलते हैं। दोस्तों, ये है एक न्यू बोन, यानी ये इस समस्या की जड़ जो स्टार्ट हुई। अगर कोई व्यक्ति जागरूक है तो उसी समय उचित चिकित्सक की सलाह से हमारा उस एलर्जी का अगर मैनेजमेंट हो जाता है तो उसको साइनोसाइटिस नहीं होती, आगे उसको प्रॉब्लम नहीं होती। और अगर कोई पेशेंट उसको जो है दरकिनार करता है, लापरवाही करता है, उस पर ध्यान नहीं देता एंड अपनी मर्जी से काउंटर ट्रीटमेंट चलता रहता है, सिट्रेजिन ली, टैबलेट ली, तो ये प्रॉब्लम आगे जाके मैं आपको बताता हूँ दो जो चीज़ हैं जहाँ जाके ख़त्म होता है। पहली, कंटिन्यू नोज़ में एलर्जी और आ, जो आ, ये जो समस्या बढ़ती रहती है तो हमारे नाक की जो अंदर झिल्ली होती है, म्यूकोजा होती है, श्लेष्मा होती है, वो फूल जाती है, बोगी हो जाती है। एंड फूलने के बाद में क्या है कि वो कंटिन्यू नोज से क्या सीक्रेशंस आगे की तरफ से हम नाक साफ करते रहते हैं और नाक के पीछे पानी ट्रिकल करता रहता है, जिससे हम यूँ यूँ करते हैं। एंड इसके अलावा हमारे आँख के आसपास जलन होती है, हम आइज़ को यूँ करते रहते हैं। ये सारे लक्षण उसके होते हैं। और इसी स्टेज पे भी क्या है, पेशेंट नहीं जागता तो वो जो म्यूकोजा जो है फूली हुई है, वो फूली हुई म्यूकोजा जो है वो प्रोलैप्स हो जाती है और उसके पॉलिप बन जाते हैं, बंच बन जाते हैं। पहला कॉम्प्लिकेशन। दूसरा कॉम्प्लिकेशन दोस्तों, ये एंटीजन एंटीबॉडी की जो है एलर्जन की रिएक्शन के कारण हमारे ब्लड में जो है वो हमारा लंग्स सेंसिटिव हो जाता है, क्योंकि ये ऊपर की रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो है अल्टीमेट नीचे जाके हमारे लंग्स में ओपन होता है, तो वहाँ पे लंग्स के अंदर हमारी जो है वो श्वास नलिकाएँ एक्टिवेट होके एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन होके हमें अस्थमा का जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। व्यक्ति दोस्तों कब जागता है? जब उसको अस्थमा, जब मेडिसिन का डॉक्टर उसको अस्थमा डायग्नोसिस कर देता है, उसके बाद वो जागता है कि मेरे को अस्थमा रहने लग गया, एंड वो हमेशा एक इनहेलर अपने जेब में लेके घूमता रहता है। दोस्तों क्या कभी सोचा है आपने कि ये ज़िंदगी भर मुझे अस्थमा लेना है या मेरे को इसको बीमारी को जड़ से इलाज करना है? हाँ दोस्तों, आपको अस्थमा ठीक हो सकता है, वो आपको जन्म से नहीं है। अगर आपने इसकी बीमारी की जड़ का, रूट कॉज का ट्रीटमेंट किया है, वो मैं बता देता हूँ क्या है। आपको एलर्जी के प्रॉपर ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। First we control the things कि हमें कौन-कौन सी चीज़ से हमें एलर्जी है, हम ये पता लगाएं। पहले आपने चिकित्सक के अनुसार एक जो आपको एक्यूट प्रॉब्लम है उसको कंट्रोल करने के लिए दवा दी, आपको सिम्टोमेटिक रिलीफ हो गया। आपने एक ब्लड टेस्ट करा के ये पता लगा लिया कि डॉक्टर साहब मेरे को ये पांच चीज़ों से एलर्जी है। जिन चीज़ों से आपको एलर्जी है उनसे हमें दैनिक क्रिया में हमने परहेज रखा। दोस्तों एक एडवांस फैसिलिटी और है, वैक्सीनेशन। आजकल जिस चीज़ से आपको सबसे ज़्यादा एलर्जी है और जिससे बचना मुश्किल है उसकी वैक्सीन बनती है। दोस्तों वैक्सीन का इफ़ेक्ट आपको पता है, कोविड की फर्स्ट वेव में हर घर में ऑलमोस्ट डेथ हुई, लेकिन थर्ड वेव में पूरी दुनिया को कोविड हुआ लेकिन डेथ नहीं हुई because of the vaccine. This is the advantage of the vaccine. But vaccine ध्यान रहे मैजिक नहीं है। उस वैक्सीन के बाद भी बहुत सारे जो है डॉक्टर्स की डेथ हो गई। इसलिए जो है आपको वैक्सीन लेना है एलर्जी का अगर नीड है, बट उसके साथ उसका ट्रीटमेंट भी मैंडेटरी है। But the most important thing, doctor के बिना बताए वो ट्रीटमेंट हमें बंद नहीं करना चाहिए। अगर आपको उस ट्रीटमेंट को कंटिन्यू डॉक्टर ने बोला है और उसको जो है वो आपको बताया है तो कंटिन्यू उसको लेना है। अमूमन लोगों का एक क्वेश्चन होता है, डॉक्टर साहब ये कितने दिन चलेगी? ऐसा नहीं है दोस्तों, आपके शरीर की प्रॉब्लम है, डॉक्टर ये नहीं बता सकता ये कितने दिन चली, ये डॉक्टर के शरीर में नहीं है, ये प्रॉब्लम आपके शरीर में है।
अगर आप सिम्टोमेटिक कंटिन्यू आप अपना परहेज रखते हो, वैक्सीन ली है, लाइफस्टाइल में मॉडिफिकेशन है, तो धीरे धीरे ये दवाई टेपर की जाती है, आपको पर डे ली जाती है, उसके बाद अल्टरनेट डे ली जाती है, फिर और उसमें गैप कर दिया जाता है। सो दोस्तों ये है उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट। तो इस तरीके से हम हमारे होने वाले साइनस और एलर्जी के कारण जो अस्थमा से हम बच सकते हैं। सो दोस्तों I think this information is useful for you and definitely you can share this problem to your family, friends and colleagues, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस चीज़ का फ़ायदा हो सके। एंड जाते जाते YouTube channel and bell icon को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.